Hello friend, welcome to friendspreparation YouTube channel. इस चैनल पर मैं लेके आता हूं आपके लिए एजुकेशनल वीडियो। इस वीडियो में मैं कृष्णा आपको पढ़ाने वाला हूं क्लास 4 की ईवीएस की बुक Looking Around से Ch-16 A Busy Month. इस चैप्टर का मैंने आपको फर्स्ट पार्ट पहले ही करवा दिया है, जिसके अंदर मैंने आपको ये स्टोरी पूरी एक्सप्लेन की है। अगर आपने इसका फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है, मिस कर दिया है, तो लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, जिस पर क्लिक करके आप इस वीडियो को देख सकते हो। अभी मैं स्टार्ट कर रहा हूँ इसका सेकंड पार्ट, और सेकंड पार्ट में हम लोग करने जा रहे हैं Question Answer. चलो फिर स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले ये स्क्रीन पर ये है आपके लिए क्वेश्चन नंबर 1, और फर्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है how many years ago did Jigu bhai write this letter. इस स्टोरी के अंदर जीगू भाई है जो कि एक लेटर लिखते हैं बच्चों को और बताते हैं कुछ इन्फॉर्मेशन। तो आपसे ये पूछा जा रहा है ये जो लेटर लिखा गया है जीगू भाई के द्वारा ये कितने साल पुराना है, ये आपको बताना है। तो सबसे पहले आप क्या करोगे, इस क्वेश्चन को नोट कर लोगे, ठीक है। जैसे आप नोट कर लोगे तो इसका आंसर कुछ इस तरह से आप लिख सकते हो कि जीगू भाई रोट दिस लेटर 86 ईयर अगो। अब ये हमें कैसे पता लगा, तो इसके लिए एक छोटी सी कैलकुलेशन है। अभी जैसे मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ या आप क्लास अटेंड कर रहे हैं तो ये 2022 है, और जीगू भाई ने ये जो लेटर लिखा था 1936 के अंदर लिखा था। तो जब आप इसे माइनस करेंगे तो आपके पास इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो जब आप इसे माइनस करते हैं तो आपके पास क्या आता है, 86 आता है। तो आप कह सकते हो कि 86 ईयर अगो जीगू भाई रोट दिस लेटर, ठीक है। तो इस तरह से आप अपना आंसर निकाल सकते हैं। ईवीएस की क्लास में मैथ्स हो गया, सब एक ही क्वेश्चन है, बाकी तो ईवीएस के ही होंगे, ठीक है। चलो अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, यानी क्वेश्चन नंबर सेकंड। सेकंड क्वेश्चन में आपसे बोला जा रहा है कि find out how old your grandfather and grandmother were at that time. यानी 1936 के बारे में पूछा जा रहा है कि 1936 के टाइम पे आपके ग्रैंडफादर यानी दादाजी और आपकी ग्रैंडमदर यानी दादी जी कितनी एज की थी, ये आपको बताना है। तो आप क्या कर सकते हो, इस क्वेश्चन के लिए अपने दादा दादी से बात कर सकते हो, उनसे पूछ सकते हो कि भाई आप जब 1936 ईयर था तब आप कितने बड़े थे, छोटे थे, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि आपके दादा दादी उस टाइम पैदा भी ना हुए हो। तो उसी के अकॉर्डिंग आपको आंसर लिखना है। तो पहले तो क्वेश्चन लिख लोगे और क्वेश्चन लिखने के बाद आंसर लिखते हैं। तो सेकंड का आंसर आप लिख सकते हो कि my grandfather was 3 year old. कि सपोज कर लो किसी के ग्रैंडफादर 3 ईयर के थे तो वो 3 ईयर लिख देगा। किसी के ग्रैंडफादर हो सकता है 10 ईयर ओल्ड थे तो वो क्या लिखेगा यहाँ, 10 ईयर ओल्ड लिख देगा। तो जिसके भी ग्रैंडफादर या ग्रैंडमदर जितने भी ईयर के हैं उसके अकॉर्डिंग आपको आंसर लिखना है। तो यहाँ पे मैंने क्या किया है कि ग्रैंडफादर की एज मैंने यहाँ बता दी है कि my grandfather was 3 year old and my grandmother was not born. कि ये भी पॉसिबल है कि ग्रैंडफादर या फिर ग्रैंडमदर में से एक तो पैदा हो गए होंगे, एक नहीं पैदा हुए होंगे, तो जो नहीं पैदा हुए उनके अकॉर्डिंग भी आप लिख सकते हो कि जैसे मैंने ग्रैंड मदर के लिए लिखा है कि my grandmother was not born, कि ग्रैंड मदर तो पैदा ही नहीं हुई थी, यानी दादी पैदा नहीं हुई थी। और दादा कितने साल के थे? थ्री ईयर के थे। तो इसी के अकॉर्डिंग आपने आंसर लिख लेना है। तो आई होप आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि क्वेश्चन नंबर सेकंड का आंसर हमें कैसे करना है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री, और थर्ड क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है this letter talks about many different birds. बिल्कुल, ये जो स्टोरी है, चैप्टर है, इसमें एक लेटर था जिसे हमने फर्स्ट पार्ट में रीड किया था और इसमें मैंने आपको एक्सप्लेन किया था डिफरेंट बर्ड्स के बारे में कि किस तरह से वो सर्वाइव करते हैं, किस तरह से रहते हैं और किस तरह से पूरी लाइफ स्पेंड होता है उनका, उनके बारे में। तो अब क्वेश्चन ये है आपके लिए कि how many of these bird have you seen. अब इनमें से कितने ऐसे बर्ड हैं जिनको आपने देखा हुआ है। It means in this question you have to write the names of the bird you have seen earlier. आप नंबर में भी मेंशन कर सकते हो, उनके नाम लिख के भी मेंशन कर सकते हो। तो क्वेश्चन नंबर थ्री लिखो और थ्री लिखने के बाद यानी थर्ड क्वेश्चन लिखने के बाद आप आंसर कुछ इस तरह लिख सकते हो कि answer number third, I have seen different kinds of bird like robin, cuckoo, crow, dove, और you can write many other birds names also, just like a peacock, crow, crow तो मेंशन कर दिया मैंने, ईगल, पैरेट, पीजन, ठीक है। इस तरह से आप जितने चाहो बर्ड्स के नाम मेंशन कर सकते हो अपने आंसर में। तो इस तरह से आप क्वेश्चन नंबर थर्ड को कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। तो अब हम लोग मूव करते हैं next question, that is question number four. अब फोर्थ क्वेश्चन में आपके लिए how many other birds have you seen which one, कि आपको अब ये बताना है कि आपने इनमें से अदर देन दिस जो हमने इस चैप्टर के अंदर डिस्कस किया था उसके बारे में आपको बताना है। यानी कि कुछ बर्ड ऐसे भी होंगे जो स्टोरी के अंदर नहीं आए थे, तो आपको उन बर्ड्स के बारे में भी बताना है, ठीक है। तो पहले तो आप क्या करोगे, क्वेश्चन को लिख लोगे और नोट करने के बाद क्वेश्चन नंबर फोर का हम लोगों ने क्या करना है, आंसर लिखना है। तो इसका आंसर कुछ इस तरह से आप लिख सकते हो कि I have seen several other birds like parrot, eagle, sparrow, vulture. तो ये कुछ दूसरे बर्ड्स हैं जो स्टोरी के अंदर तो नहीं आए थे बट आपने देखे जरूर होंगे। पैरेट यानी तोता, ईगल हो गया गिद्ध, स्पैरो और बहुत सारे ऐसे बर्ड जो मैंने तो कुछ नाम लिखे हैं, ठीक है। इसके अलावा भी आप लोग एक्सपेंड कर सकते हो अपने आंसर को, नंबर्स में बढ़ा सकते हो बर्ड्स के नेम, ठीक है। तो इस तरह से आपने क्वेश्चन नंबर फोर कर लेना है। हाँ देखो, जब आप आंसर राइटिंग करते हो बच्चों तो लिखते टाइम क्या करना है, आपने वीडियो को पॉज करके अच्छे से आंसर लिख लेना है, उसके बाद ही आपको वीडियो को दोबारा प्ले करके नेक्स्ट आगे बढ़ना है, ठीक है। चलो बढ़ते हैं फिर आगे, यानी क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ।
तो फिफ्थ क्वेश्चन है आपके लिए, have you seen a bird's nest, where did you see it? कि आपने कभी भी बर्ड का जो नेस्ट होता है यानी चिड़िया का जो घोंसला होता है, क्या आपने कभी इसे देखा है? तो डेफिनेटली आप बोलोगे yes sir I have seen, answer तो यस आएगा। अब उसके बाद आपने ये बताना है कि आपने कहाँ देखा है। It means you have to mention the place also, कि आप प्लेस भी बताओगे कि किस जगह पे आपने ये देखा है बर्ड का नेस्ट। तो पहले तो आप यस या नो में आंसर दोगे, और मैं मान के चल रहा हूँ कि मैक्सिमम स्टूडेंट ऐसे होंगे मेरी क्लास में जो ये क्लास अटेंड कर रहे हैं, यस ही आंसर होगा। इसलिए मैं आंसर क्या करता हूँ फिफ्थ का यस लिखवा देता हूँ कि yes I have seen bird's nest, मैंने देखा हुआ है बर्ड्स का नेस्ट यानी चिड़िया के घोंसले को देखा हुआ है। अब कहाँ देखा है इसके बारे में बता सकते हो कि I have, I have seen this bird nest at my home, at my school, या जिस भी प्लेस पे आपने देखा है उसके अकॉर्डिंग आंसर लिख सकते हो। मैंने यहाँ लिखवाया है I have या I saw it on a tree in our garden, कि आपके घर के आसपास कोई गार्डन है, आपने गार्डन में किसी ट्री के ऊपर इसे देखा हुआ है। तो मैंने इस तरह से इसे आंसर लिखा I saw it on a tree in our garden, ठीक है। या फिर आपने स्कूल में देखा है, इन अवर स्कूल हो जाएगा, या फिर किसी और डिफरेंट प्लेस पे देखा है आपने, तो गार्डन की जगह उसे रिप्लेस करके आप उस प्लेस का नाम मेंशन कर सकते हो। किसी ऑफिस में देखा है, ऑफिस लिख दोगे, ठीक है। पार्क में देखा है, पार्क लिख दोगे। गार्डन और पार्क में ज्यादा डिफरेंस नहीं होता, ठीक है। तो इस तरह से आपने ये क्वेश्चन नंबर 5 को कंप्लीट कर लेना है। तो I hope आपको ये क्वेश्चन नंबर 5 अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि इसमें आपको आंसर लिखना क्या था, ठीक है। तो जैसे आप ये कंप्लीट कर लेते हो, नेक्स्ट है आपके लिए अब क्वेश्चन नंबर 6 जो आपके स्क्रीन पर है, बिल्कुल टॉप पे देखो ये वाला question, question number 6, which is your favourite bird, can you show your friends in the class how it fly and what sound it make. अच्छा, इस क्वेश्चन में आपने क्या करना है, you have to mention the name of the bird that you like the most. It means you have to write the name of the bird which is your favourite bird. तो जो भी आपका फेवरेट बर्ड है उसका नाम लिखना है। हाँ, उसके बाद आपको एक्ट करके, यानी थोड़ी सी बर्ड की एक्टिंग भी करनी है। भाई आंसर राइटिंग में तो एक्टिंग नहीं होगी, बट आप लोग क्लास में एक्टिंग भी करके दिखा सकते हो कि किस तरह से ये बर्ड उड़ती है और किस तरह से ये साउंड क्रिएट करती है, ठीक है। तो साउंड भी क्रिएट करो, घर में भी प्रैक्टिस कर लो भाई, उड़ के भी दिखा दो भाई अपने पेरेंट्स को कि किस तरह से ये चिड़िया उड़ती है, ठीक है। तो पहले क्या करोगे, क्वेश्चन नोट कर लोगे, question number 6, and then you have to write the answer. The answer is my favourite bird is pigeon. अब पीजन क्योंकि ये सबसे ज़्यादा देखने को मिलते हैं हमारे घर के आसपास, मैं दिल्ली में रहता हूँ तो दिल्ली में सबसे ज़्यादा पीजन देखने को मिल रहे हैं मुझे, तो मैंने पीजन लिख दिया। कुछ बच्चे ऐसे भी हो सकते हैं कि नहीं सर पीजन नहीं है सर, हमें तो पीकॉक पसंद है, तो you can write the peacock. और इसी तरह इसी तरह से आप क्या कर सकते हैं, जो भी आपका फेवरेट बर्ड है उसका नाम लिख दोगे इसके अंदर, ठीक है। साउंड भी बता देना, जैसे पीजन इस तरह का साउंड आता है पीजन का, ठीक है। या कोई और बर्ड है उसका नाम भी आप लिख सकते हो, ठीक है। पैरेट लिखो, पीजन लिखो, जो भी फेवरेट है उसको लिख लो, ठीक है।
अच्छा, जैसे आप क्वेश्चन नंबर सिक्स कंप्लीट करते हो, नेक्स्ट आपके लिए है क्वेश्चन नंबर सेवन, और सेवन क्वेश्चन में आपको गेस करने के लिए बोला जा रहा है। तो पहले इस पूरे कंप्लीट क्वेश्चन को, यानी यहाँ से लेके यहाँ तक, ये पूरा कंप्लीट क्वेश्चन आपको नोट करना है। कुछ स्टूडेंट क्या करते हैं, सिर्फ ये ऊपर की एक लाइन नोट करते हैं, नीचे का भूल जाते हैं, but it is the part of the question, ठीक है। ये सारा का सारा आपको नोट करना है, उसके बाद आप आंसर करेंगे। और क्वेश्चन है guess what this bird is, it means you have to guess the name of the bird, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे, अ, जो मेंशन है, क्लू आपको गिवन है, उसे पढ़ लेते हैं। A crown on the head and coin on the tail, कि आपसे बोला जा रहा है ये जो बर्ड है इसके हेड पे क्राउन होता है, ठीक है, और इसके, और ये बोला आगे नेक्स्ट बोला जा रहा है कि इसमें कोइन जैसा कुछ बना होता है इसके टेल में, टेल कह लो या फिर पंख कह लो, एक ही बात है। So many shade of blue from top to tail, और शेड किस तरह का होता है, किस कलर का, ब्लू कलर का शेड होता है इस बर्ड के पंखों में, आप ये कह सकते हो। अच्छा, फिर आपसे ये भी बोला जा रहा है कि क्लू के लिए it is our national bird. अब अगर आपको नेशनल बर्ड कौन सा है ये मालूम है तो बहुत आसानी से इसका आंसर आप लिख सकते हो। तो समझ गए होगे कि सर क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर तो पीकॉक है, और आंसर क्या लिखोगे, answer number seven, the bird is peacock. How you recognise this bird? एक तो फर्स्ट तो एक क्लू से ही पता लग गया कि ये क्या है, नेशनल बर्ड है हमारी कंट्री का, ठीक है। तो आप ऐसे भी पता लगा चुके हो। और सेकंड आप कह सकते हो सर क्राउन जो है, क्राउन से भी हमें पता लग गया कि इसके हेड पे जो क्राउन होता है, ठीक है, और ब्लू कलर मेंशन किया गया था तो ब्लू कलर से भी आपने इसे आइडेंटिफाई कर लिया। ये वन टू थ्री मेंशन नहीं करना है, समझाने के लिए बता रहा हूँ, इससे आपको क्लू मिल गया कि ये हमारा आंसर होगा। अच्छा, अब क्वेश्चन नंबर सेवन कंप्लीट करने के बाद नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवन, सेवन के बाद एट हो जाएगा अभी, ठीक है। और एट क्वेश्चन में है do you know of any other birds that make its nest in a tree trunk like a barbet does. जिस तरह से बारबेट जो बर्ड है वो अपना ट्री के अंदर जिस तरह से नेस्ट क्रिएट करता है, similarly some other bird also create like this. तो you have to mention the name of the bird that make the nest in the tree trunk, कि पेड़ की जो खाल होती है, एक तरह से पेड़ की जो शाखाएं उसके अंदर कौन कौन से बर्ड है जो उसके अंदर अपना घोंसला वगैरह बनाती हैं, ये आपको बताना है। तो पहले आपने क्या करना है, क्वेश्चन नंबर एट को नोट कर लेना है, ठीक है। और जैसे नोट कर लोगे तो इसका आंसर आप लिख सकते हो यस वुड पैकर जो होती है, जैसे हिंदी में आपने हुदहुद चिड़िया जो पढ़ा है आपने शाह सुलेमान वाली कहानी, ठीक है, उसी की याद दिला रहा हूं मैं, तो इसे इंग्लिश में वुड पैकर बोलते हैं। तो wood pecker kind of bird है जो कि इस तरह से अपना नेस्ट क्रिएट करती है, जिस तरह से बारबेट बर्ड जो है वो करता है। तो आप लिख सकते हो अपना answer, yes woodpecker is the other bird that make its nest in a tree trunk. Tree trunk के अंदर ये अपना नेस्ट यानी घोंसला बनाती है, just like a barbet does. जिस तरह से बारबेट बनाती है उसी तरह से वुड पैकर भी अपने लिए घोंसला तैयार करती है, ठीक है। तो इस तरह से आप क्वेश्चन नंबर एट का भी आंसर कर सकते हो, बहुत आसान है, बहुत ईजिली आप इसका आंसर कर सकते हो, है ना, ईजी है ना।
अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट जो आपसे बोला जा रहा है, उससे पहले पढ़ लेते हैं इसके अंदर है क्या। एक्चुअली इसके अंदर कई सारे छोटे छोटे क्वेश्चन हैं, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा उस पूरे को, जैसे अभी हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर एट तक किया, तो नेक्स्ट क्या हो जाएगा हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन ऑनवर्ड जो है उसके बारे में आपको कुछ इन्फॉर्मेशन गिवन है, इसको यहाँ कुछ स्टेटमेंट गिवन है। पहले हम इसे पढ़ लेते हैं क्या है इसके अंदर। If there is a nest inside और अराउंड योर हाउस, कि सपोज आपके घर के अंदर इनसाइड या फिर अराउंड योर हाउस या जहां आप रहते हैं आपके घर के आसपास अगर कोई नेस्ट यानी घोंसला है, लुक केयरफुली एट इट, उसको ध्यान से आपको देखना है। Remember do not go too near the nest, आपको उस नेस्ट के बिल्कुल नजदीक नहीं जाना है। You have to stand far away, थोड़ा दूर से, और फिर उसको देखना है। And do not touch it, और हाँ ध्यान रहे आपको उसे टच भी नहीं करना है, ठीक है, टच नहीं करना है आपको घोंसला को, सब दूर से देखना है, चाहे घर के अंदर है या घर के आसपास है, उसके बारे में बोला जा रहा है। If you do then the bird will not come to the nest again. अगर आप ये सब एक्टिविटी करोगे, यानी उसके घोंसले के नज़दीक जाओगे या उसे टच करोगे, तो ये जो बर्ड है नेक्स्ट टाइम नहीं आएगा। तो इस चीज़ का ध्यान रखना, यानी कि ये आपके लिए क्या हो गया, एक तरह से एक्टिविटी हो गया आपके लिए, और ये एक्टिविटी आप खुद से घर पे करोगे, ठीक है। घोंसले के पास जाना है, घोंसले को देखना है, ऑब्जर्व करना है, ठीक है। अब उस जब ये सारी चीज़ें आप कर लोगे उसके बाद आप कैपेबल हो जाओगे। अब जो रेस्ट जो क्वेश्चन आने वाले हैं, यानी क्वेश्चन नंबर नाइन ऑनवर्ड जो क्वेश्चन आने वाले हैं, इस एक्टिविटी बेस्ड है, यानी कि ये फर्स्ट एक्टिविटी हो गई आपकी इस क्वेश्चन आंसर के अंदर। तो जो आपको देखना है दूर से ऑब्जर्व करना है, और उसके अकॉर्डिंग फिर आपके लिए कुछ क्वेश्चन फ्रेम किया गया है, जहां बोला जा रहा है आपको कि observe the nest for some days and note down the following things, कि आपको कुछ दिनों तक, यानी कि एक दिन में काम नहीं होगा, कई दिनों तक आपको घोंसला क्या करना है, उसे ऑब्जर्व करना है कि उसमें जो बर्ड वगैरह किस तरह से रहते हैं, किस तरह से खाते हैं, किस तरह से मदर बर्ड बेबी बर्ड को खाना वगैरह खिलाती है, ठीक है। जैसे घर के आसपास कहीं कोई ट्री वगैरह हो तो उसमें आप देख सकते हो एग वगैरह होंगे इसके अंदर, या फिर बेबी बर्ड हो सकता है, या फिर बर्ड भी आपको देखने को मिल जाए। आपको उनको टच वच नहीं करना है, बस बहुत नज़दीक भी नहीं जाना, बस दूर से देखना है। और फिर उसके अकॉर्डिंग आपको ये जो क्वेश्चन आने वाले हैं आपको इन सारे क्वेश्चन के आंसर लिखने हैं। तो पहले तो आप लोग जो एट क्वेश्चन कंप्लीट कर चुके होगे, तो अब मैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो होगा अब वो क्या हो जाएगा आपके लिए, क्वेश्चन नंबर नाइन हो जाएगा, ठीक है। तो नाइन्थ क्वेश्चन यानी कि where is the nest made, कि कहाँ पे इन्होंने घोंसला बनाया हुआ है, पहले तो आपको ये बताना है इस क्वेश्चन के आंसर में। तो मोस्ट प्रोबेबली हो सकता है कि वो किसी ट्री के ब्रांच के ऊपर क्रिएट किया गया हो। तो आप लोग क्या करोगे, अपना आंसर यानी कि आंसर यहीं लिखवा देता हूँ, आंसर नंबर नाइन भी लिख सकते हो, the nest is made on branch of tree, ठीक है, किसी भी ट्री है उसके ट्री है उसके ब्रांच पे बनाया गया हो, आप ये बता सकते हो। ठीक है, तो इस तरह से आप इसे लिख सकते हो अपने आंसर को कि किसी के आ, किसी शाखा वगैरह किसी डाली वगैरह पे क्रिएट कर रखा है तो वो आप बता सकते हो। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए क्वेश्चन नंबर टेन है और टेंथ क्वेश्चन में आपसे बोला जा रहा है what is the nest made of, कि ये जो घोंसला वगैरह है जो आपके घर के आसपास होगा किस चीज का बना हुआ है, क्या मटेरियल यूज कर रखा है, आपको ये बताना है इसके अंदर। तो मोस्ट प्रोबेबली ये जो बना हुआ होता है, जो ड्राई लीव्स वगैरह होते हैं, ठीक है, जो ड्राई लीव्स वगैरह होते हैं मोस्टली उसी का ही बना होता है। तो आप अपने आंसर में ये लिख सकते हो कि ये किस चीज़ का बना है, कि ड्राई लीव्स। तो आपने यहाँ पे क्या करना है, आंसर लिखना है, ठीक है, बुक में नहीं, आंसर कॉपी में करना है। अभी पहले क्वेश्चन लिख लोगे, क्वेश्चन लिखने के बाद लिख सकते हो the nest is made of dry leaves, ठीक है, यानी सूखे पत्ते वगैरह का, या फिर और भी कोई चीजें अगर आपको देखने को मिलती है तो वो भी आप मेंशन कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए क्वेश्चन नंबर इलेवन, और इलेवन क्वेश्चन में आपसे बोला जा रहा है इज द नेस्ट रेडी और are the birds still making it, कि जो भी आपने ये नेस्ट देखा है क्या वो रेडी हो चुका है, तैयार हो चुका है, या फिर अभी भी वो लोग बना रहे हैं। क्योंकि अब आपने उसे देखा होगा कि वो लोग वहां रह रहे हैं तो भी हो सकता है वो रेडी होगा, तो आप आंसर लिख सकते हो yes it is ready to live, और या फिर ऐसा भी हो सकता है कि वो लोग बना रहे हो। तो जो भी सिचुएशन आपको दिखती है उसके अकॉर्डिंग आपने आंसर लिखना है। तो आपने क्या करना है, इसका आंसर जैसे मैं मान के चल रहा हूँ रेडी है, तो आप आंसर लिख सकते हो yes yes the nest is ready, ठीक है, कि जो नेस्ट है यानी घोंसला है वो किस कंडीशन में है, बिल्कुल रेडी कंडीशन में है, उसमें चिड़िया वगैरह यानी कि बर्ड वगैरह आके रहते होंगे। उसके बाद नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, और ट्वेल्थ क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है can you recognise which bird has made the nest. अब आपको ये बताना है कि भाई ये जो गोभी घोंसला वगैरह है किस बर्ड ने इसे बनाया हुआ है, यानी कि you have to identify the name of the bird, कि कौन सा बर्ड है जो ये घोंसला वोसला बना के यहाँ रह रहे हैं। तो जो भी आपके घर के आसपास हैं उसके अकॉर्डिंग आप लिख सकते हो कि सपोज कर लो क्रो ने बनाया तो आप लिख सकते हो yes I can identify, yes I can recognise और आई कैन आइडेंटिफाई, ठीक है। तो आप इस तरह लिख करके it is it is made by, it is made by जो भी बर्ड है उसका नाम लिख दोगे, पैरेट है, क्रो है, पीजन है, जो भी है उसके अकॉर्डिंग लिख सकते हो। कि सपोज कर लो पैरेट है तो पैरेट लिख लोगे, सपोज कर लो पीजन है तो पीजन लिख लोगे, क्रो है तो आप क्रो लिख लोगे। तो जो भी आपको लगता है कि भाई इस बर्ड ने बनाया हुआ है उसका नाम आपको यहाँ पे लिख देना है।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे, यानी कि क्वेश्चन नंबर 13 में आपसे पूछा जा रहा है कि what things does the bird bring to the nest. ये जो नेस्ट है घोंसला में, वो क्या-क्या चीजें, क्या-क्या सामान लेकर के आती है, आपको ये बताना है। तो जैसे अब वो घोंसला जो है ये लीव्स वगैरह का बनाओ, लीव्स ले आती होगी, हो सकता है कुछ स्ट्रॉ वगैरह भी यूज करती हो अपने घोंसले को तैयार करने के लिए, वो लेके आते हो, या फिर कुछ खाने पीने की जो चीज़ें हैं, मतलब फूड आइटम है, वो भी कैरी करती हो। तो उन सारी चीज़ों को आपको मेंशन करना है। तो आप लिख सकते हो the bird bring, the bird, एक मिनट, हम्म, आप इस तरह से लिख सकते हो द बर्ड, फिर से गलती हो गया, आप ठीक लिखते हैं, the bird brings, bring straw, dry leaf and food item. ठीक है, तो ये सारी चीजें वो अपने लिए लेके आती होगी कि स्ट्रॉ वगैरह हो गया, या फिर कह सकते हो कुछ सूखे पत्ते वगैरह हो गए, तो ये सारी चीजें वो लेके आती होगी, या आप बता सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 14, और 14 क्वेश्चन में आपसे बोला जा रहा है कि is, uh, is there any bird sitting in the nest, क्या इसके अंदर कोई बर्ड वगैरह अभी भी रहती है? तो आप कह सकते हो आंसर यस, और जो भी नंबर है आप उसके नंबर के बारे में भी बता सकते हो। ठीक है कि यस, मैंने आंसर क्या लिख दिया यस, और उसमें जो भी नंबर है कि 2 बर्ड सिटिंग, 3 बर्ड सिटिंग, या जितने भी हैं आप उसके अकॉर्डिंग आंसर लिख सकते हो। तो इस तरह से आप क्वेश्चन नंबर 14 तक यहाँ पे कर सकते हो अपनी कॉपी में क्वेश्चन आंसर। उसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए क्वेश्चन नंबर 15। ठीक है, इसी के नीचे अगर आगे बढ़ोगे तो आपको क्वेश्चन नंबर 15 मिल जाएगा। और 15 क्वेश्चन में आपसे बोला जा रहा है do you think there are any eggs in the nest, क्या इसके अंदर कोई, अ, अंडे वगैरह है? तो आप बता सकते हो, अगर आपने ठीक से देखा है उसे तो आप बता सकते हो हाँ सर उसके अंदर 2 अंडे हैं, 3 अंडे हैं, या अंडे नहीं है, वो भी बता सकते हो। तो आंसर कह सकते हो यस आई हैव सीन, अगर देखा है इसे तो yes I have seen, yes I have seen 2 eggs there. ठीक है, तो अगर 2 अंडे देखे हैं 2 बता दोगे, 3 देखे हैं, जितने भी देखे हैं उतने आप बता सकते हो अपने अकॉर्डिंग। अगर नहीं देखे हैं तो आप ये भी बता सकते हो कि there was no eggs in the nest. ठीक है, उस नेस्ट के अंदर हमने देखा ही नहीं सर, एक भी नहीं है, तो उसके अकॉर्डिंग आंसर आप लिख सकते हो कि I have seen 2 eggs in the nest. ठीक है, मैंने यहाँ पे क्या बता दिया कि भी मैंने तो 2 देखा है तो 2 बता दिया, तो जितने भी आपने देखे हैं उसके अकॉर्डिंग अपना आंसर लिख दोगे। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 16, और 16 क्वेश्चन में आपसे बोला जा रहा है can you hear any sound like चीची चीची फ्रॉम द नेस्ट, कि जैसे कोई बेबी बर्ड होता है तो वो लोग क्या करते हैं, छोटे जो बच्चे होते हैं बेबी बर्ड होते हैं, वो लोग क्या करते हैं साउंड क्रिएट करते हैं। अगर छोटे बर्ड होंगे तो क्रिएट करते होंगे, तो आप लिख सकते हो आंसर यस आई हैव, कि मतलब आई हियर द साउंड, अगर आपने सुना है तो लिख सकते हो yes I heard the sound the sound चीची, ठीक है, कि आपने चीची करके जो साउंड है, मतलब चिड़िया की जो हल्की हल्की आवाज है, आपने सुना है तो आप बता सकते हो yes I have heard sound चीची। अगर नहीं सुना है तो आप आंसर नो भी लिख सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 17, और 17 क्वेश्चन में आपसे बोला जा रहा है if there are chicks in the nest, क्या अगर मान लो कि उस नेस्ट के अंदर चिक्स यानी उसके बच्चे हैं, what do the parents, parents bird bring for them to eat. अगर उसके अंदर छोटे छोटे बच्चे हैं, ठीक है, मतलब बेबी बर्ड है काइंड ऑफ कह सकते हो, तो उसके जो पेरेंट्स है, पेरेंट्स का मतलब यहाँ पे क्या हो गया, पेरेंट्स बर्ड का मतलब हो गया मदर बर्ड। तो मदर बर्ड उसके लिए क्या क्या खाने के लिए लेके आती है, कुछ ना कुछ तो लाती होगी। तो कभी आपने अगर वो देखा है कि भी उसकी मदर यानी जो मदर बर्ड है क्या खाना लेके आती है, तो वो आपको यहाँ पे बताना है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग लिख सकते हो कि मदर बर्ड जो बच्चों के लिए लेके आती होगी फूड ग्रेन वगैरह लेके आती होगी। इसके अलावा कुछ बर्ड ऐसे भी होते हैं जो इंसेक्ट वगैरह को भी खा लेते हैं, तो वो भी आप अपने आंसर में मेंशन कर सकते हो। और इसका आंसर कुछ इस तरह से आप लिख सकते हो कि मदर या फिर पेरेंट्स, एक ही बात है, मदर बर्ड लिखो या फिर पेरेंट्स बर्ड लिखो। अब क्वेश्चन में मदर बर्ड की जगह या पेरेंट्स बर्ड यूज किया गया है तो आप पेरेंट्स लिख लोगे, ठीक है। तो आंसर आप लिख सकते हो कि parents bird, parents bird bring food grain and insect to eat, ठीक है, फूड, फूड ग्रेन और इंसेक्ट वगैरह उनके खाने के लिए लेके आती होंगी। उसके बाद नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, एटीन, एटीन क्वेश्चन में आपसे बोला जा रहा है how many times in a, in a one hour do the birds come to the nest. कि एक, एक घंटे की अगर बात करें कि जैसे आपने ऑब्जर्व किया होगा कि एक घंटे में बर्ड कितनी बार उस नेस्ट में आती है, आपको ये बताना है। तो जैसे आपने देखा होगा, काउंट किया होगा, उसके अकॉर्डिंग आप अपना आंसर लिख सकते हो। मान लो अगर दो बार आती है तो टू टाइम्स लिख लोगे, थ्री बार थ्री टाइम्स आती है तो थ्री टाइम्स लिख सकते हो। तो उसके अकॉर्डिंग अपने जो भी आपकी ऑब्जर्वेशन है उसके फाइव टाइम्स अगर आपने देखा है तो फाइव टाइम्स आ सकती है। तो आप लिख सकते हो कि जैसे मैं मान कर लेता हूँ टू टाइम्स, तो आप लिख सकते हो आंसर टू टाइम्स, ठीक है। और जो भी हो टू टाइम्स की जगह फोर, फाइव टाइम्स, टेन टाइम्स, जितनी भी बार आती है उतना आप मेंशन कर सकते हो। अब टू मैंने नंबर में लिख दिया है, आप नंबर की जगह यहाँ पे वर्ड में भी लिख सकते हो two times in one hour, ठीक है। और अगर ज़्यादा लग रहा है तो ज़्यादा भी लिख सकते हो, ठीक है, ये आपके अकॉर्डिंग है। उसके बाद नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, और नाइनटीन क्वेश्चन में आपसे बोला जा रहा है after how many days did the did the chicks leave the nest. अच्छा, अब आपको ये बताना है कि कितने दिनों के बाद, जैसे आपने काफ़ी दिनों से ऑब्जर्व किया होगा तो जो बच्चे हैं वो कित-, कब उस नेस्ट से बाहर निकलते हैं। स्टार्टिंग में तो उसके अंदर ही रहते होंगे, लेकिन जब वो बड़े हो जाते हैं, थोड़े ग्रो कर जाते होंगे, तो वो अपने नेस्ट यानी घोंसले से बाहर भी निकलते हैं। तो बाहर कब निकलते हैं आपको ये बताना है इसके अंदर। तो शुरू शुरू में तो ऐसा पॉसिबल होता नहीं होगा, लेकिन जब ये थोड़े ग्रो कर जाते होंगे, थोड़े बड़े हो जाते होंगे, यानी कि दो महीने तीन महीने के बाद, तब ये हो सकता है थोड़ा से बाहर वगैरह निकल सकते हैं। तो it means you can write after two year two months, after two months और you can say after three months के बाद ये लोग कितने ये बाहर आते होंगे, ठीक है। तो मैंने डेज में लिखना चाहो तो सिक्सटी डेज या नाइन्टी डेज भी आप लिख सकते हो कि आफ्टर टू मंथ और थ्री मंथ की जगह आप लिख सकते हो आफ्टर सिक्सटी डेज और you can say ninety days. तो इसके अकॉर्डिंग आप अपना आंसर लिख सकते हो। उसके बाद फाइनली जो नेक्स्ट क्वेश्चन है जिसमें आपसे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में बोला जा रहा है make a picture of the nest in your notebook, कि आपको क्या करना है, अपनी कॉपी में अपने नोटबुक में एक घोंसले का यानी नेस्ट का आपको पिक्चर ड्रॉ करना है। तो पहले क्या करोगे, इस क्वेश्चन को लिख लोगे और लिखने के बाद ये जो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है इसका आंसर में आपने क्या करना है, इसे ड्राइंग कर लेनी है। अगर ईवीएस की कॉपी में जैसे कर रहे हो तो एक साइड में जो व्हाइट पेज होते हैं तो व्हाइट पेज में कुछ इस टाइप का आप घोंसला ड्रॉ कर सकते हो, ठीक है। तो ये आपका हो गया क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। अच्छा, जैसे आप ट्वेंटी क्वेश्चन कंप्लीट कर लोगे, देखो इमीडिएट तो नहीं होगा, थोड़ा टाइम लगेगा, ठीक है, तो वीडियो को पॉज करके अच्छे से इसे कंप्लीट कर लेना। तो जैसे कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद जैसे इस क्वेश्चन में आपसे बोला गया था उसी के अकॉर्डिंग आप देखें तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, you have seen how how birds use many different things to make their nest, use some of these things and make nest, make a small paper bird to put in the in your nest. अब इसके अंदर एक एक्टिविटी है, ये जो क्वेश्चन है एक्चुअली ये क्वेश्चन नहीं बल, बल्कि आपके लिए एक एक्टिविटी है। इस एक्टिविटी में आपने क्या करना है, यानी ये एक्टिविटी टू हो गया आपके लिए, सेकंड एक्टिविटी हो गया, जिसमें आपको एक नेस्ट यानी कि घोंसला तैयार करना है। और जैसे आप इसके घोंसला तैयार कर लोगे उसके अलावा आपको क्या करना है, एक पेपर बर्ड आपको क्रिएट करना है स्मॉल साइज का, और स्मॉल साइज का पेपर बर्ड क्रिएट करके आपको इस नेस्ट यानी घोंसला में इसे प्लेस करना है, ठीक है। तो ये एक्टिविटी है, इसकी एक वीडियो भी है छोटी सी जिसे आप DoojArt चैनल पे देख सकते हो, लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहां से आप देख करके भी इसे बना सकते हो। तो इस वीडियो में यानी इस पार्ट में हम लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी तक ही करते हैं, बाकी जो रिमेनिंग क्वेश्चन है उसे हम लोग नेक्स्ट पार्ट यानी थर्ड पार्ट में करेंगे और थोड़ा सा स्टोरी के अंदर आगे क्या चलता है क्या नहीं है वो भी करेंगे, यानी क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फर्स्ट ऑनवर्ड हम लोग करेंगे इसके थर्ड पार्ट में। तो थर्ड पार्ट जरूर देखना। अभी के लिए इतना ही है। वीडियो को लाइक कर दो ताकि भी मुझे मोटिवेशन मिले और आपके लिए ऐसी और एजुकेशनल वीडियो मैं लेके आ सकूँ। अगर आपने कोई भी वीडियो मिस कर दी है किसी भी सब्जेक्ट की, हिंदी, इंग्लिश, ईवीएस या मैथ्स की, तो चैनल friendspreparation पे जाकर आप देख सकते हो ताकि आपको भी पढ़ने में थोड़ी हेल्प हो जाए और एग्जाम जो अभी आ रहे हैं तो उसकी रिवीजन करने में भी आपको एक सहूलियत मिल सके, ठीक है। चैनल सब्सक्राइब करना, बेल आइकन प्रेस करना ताकि हर लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो thanks for watching, bye bye.